है फ्रेंड वर्कम तो मैं यूचूब चैनल अंकेता फंबॉक्स और मैं हूँ अंकेता तो आज की वीडियो आप लोग के लिए बहुत जादा क्रिएटिफ हुने वाली है तो मैं आप लोगों बताऊंगी कैसे लिमिटेट मेकप प्रोड़क्स के संग आप एक मेकप लुक क्रिएट कर सकते हैं थोड़े ताइम पहले मेरे संगे के प्रोड़म हुई थी कि मेरे पास मेकप बहुत कमता हूँ मुझे समझ मही नहीं आ रहा था कि मैं कैसे क्या करूँ और मुझे आल अफ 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 जाना पड़ा था तो मैंने सुचा क्यों ना चो चीज़ा मैंने उस टाइम पर खरी थी आप लोग के संग भी शेयर करी जाए लेकिन आपको मैं बता दूँ कि पूरी वीडियो देखिएगा तभी आपको लास तक पता चलेगा कि मेकप है वो कैसे टन ओवर होता है तो चलेए अब मैं चलती हूँ और आप लोग एंजॉय करिएगा लेकिन जाने से पहले ये जो साइड में बेल आइकन है इन इसे जरू बजा दीजेगा अगर आप लोग नहीं है तो पिकॉल आप मेरे सब्सक्राइबर मन जाएंगे और आगे आने वाली जो भी मैं वीडि तो जैसे कि अब आप लोग देख रहे हैं कि हमारी वीडियो स्टार्ड हो रही है बिलकुल ए से मींस स्टार्टिंग से तो यहां पर मैंने सबसे पहला जो प्रोटक्ट लिया है वो है स्टेक वरकी की सी सी क्रीम यह मैंने पपल.com से मंगवाई ती और यह अप्रॉक्स नॉर्मल टेक्निक के संग यूज कर रहे हूं बहुती एक सटल तरीका यूज कर रहे हूं जो बहुत पहले से हम यूज करते आएं वो है अपने हैं की हेल्प से पूरे क्रीम को मैंने अपने फेस पे लगाया वा फिंगर की हेल्प से ब्लेंड कर रहे हूं इसे हम बहुती perfectly blend करेंगे और आप देखेगा जब मैं second layer लगाऊंगी तो उसे में वहाँ लगाऊंगी जहां मैं mostly अगर मैं use करती तो concealer use करती तो आप देख सकते हैं कि मैं वहाँ इसे use कर रही हूं और बहुत perfectly मैं blend कर रही हूं बस आप यह अच्छे से कर दीजे because अगर आपका base perfectly blend हो गया तो पस आपका आदा काम तो वही पर sort out हो जाता है अब second product जो मैंने लिया है वो है oriflame the one का काजल यह normal stores में भी मिल जाएंगे और आप देख सकते हैं अब तो local market के अंदर भी काफी oriflame के products मिलते हैं तो इस काजल को मैं use कर रही हूं ऐसे eyebrow pencil की तरीके से हाँ मैं ऐसे eyebrows को अपनी shape दूँगी इसके help से और आप देख रहे हैं कि हाँ एक अच्छी खासी eyebrow की shape मेरी आ रही है तो मैं ऐसे लगाऊंगी और slowly slowly अपने finger के help से blend करूंगी अपनी eyebrows के अंदर तो एक normal एक अच्छी सी eyebrow की shape आपकी निकल कर आ जाएगी और यह waterproof है तो definitely आपके face पर भी smurge नहीं होगा कोई blackness भी नहीं देगा तो बस अब तीसरी जो चीज में इसके संग करने वाली हूँ वो बहुत ही एक unique चीज है और मतला अगर हम make up करें और यह चीज करें तो हमारा eye make up बहुत ही अच्छा दिखाई देता है अगर आम normal way वी इसे करें तो काफी अच्छा है आप इसे under अप लोंगी यह तरीके की जो white line होती है अपनी eyes के अंदर उसे ना cover कर देता है और हमारी eyes की shape काफी अच्छी तरीके से लाती है अब normal एक rough तरीके से में काजल लगाऊंगी जैसे हम लोग नौर्मली लगाते हैं बिलकुर उसी तरीके से में काजल को अपलाई कर लोगी because अब मैं क्या करूँगी कि finger की हमसे से में साथ के साथ smudge करती हुई जाऊंगी तो एक sort of smokey eyes वाला जो लोगा आता है वो create होगा तो बस अब अब क्या अब यह है तीसरा product यह है naika की lipstick 15 shade number freda यह एक pinkish reddish tone की lipstick है जो मुझे ऐसा लगता ही कि सारी लड़कियों के पर्स में आपको मिली ही जाएगी यह ऐसा color होता है कि मतब एक woman ले लो या girls ले लो या teenagers ले लो इसे काफी पसंद करते हैं shade को तो इसे में use करूँगी as a eye shadow इसे में लगाऊंगी और बहुती slowly तरीके से अपनी finger की हैबसे से कर लोंगी तो बहुती प्यारा सा एक eye shadow भी निकल कर आ जाएगा सेम तरीका में दूसरी ice case ले यूज करूँगी और ब्लेंड कर लोंगी अगर आप इस वीडियो को अच्छे से देख रहे होंगे तो आप एक चीज तो जरूर देखेंगे कि सारी चीजों के अंदर जो एक most important thing है वो है blending अगर हम normal makeup भी करें तो भी blending perfect होनी चाहिए अगर हम बहुती perfectly वाला makeup करते हैं तो उसमें blending बहुत साथ है important होती है तो सेम पूरे makeup के अंदर बस यही है कि blending आप अच्छे से करें तो अब मैं क्या कर रही हूं मिरे पास liner नहीं था तो मैं काजल को ही यूज करूंगी अब मैंने normal इसे काजल लगाया बहुत roughly लगाया तो इसके अंदर आपको बिल्कुली कोई practice type की जरूरत नहीं है कोई भी कि एकदम subtle हो जाएगा अपनी जगे पे तो बहुत एक नॉर्मल जो होता है ना smoky kind of look वो निकल कर आया अब देखे यह वाली टेक्निक इसमें मैंने क्या करा था कि मैंने lipstick को काजल के संग मिक्स कर दिया था क्यों क्योंकि आपको पता जह हम इन दौनों shade को mix करेंगे तो एक क्या निकल कर आया था सीरियसली आप खुद देखिए इस चीज को एकशली क्या था कलर था वो मुझे blusher का भी काम कर रहा था प्राउन कलर बना वो contouring का भी काम कर रहा था तो देखते जाएगा धीरे-धीरे करके जैसे मैं से blend करती जाओंगी बहुत ही एक प्यारा सा shade नि कराता मीज काजल क्योंकि मुझे एकदम शार्प वाली नोज अपनी दिखानी थी एक्चली तो मैं इसी तरीके से कह रहा हूं आप थोड़ा सा कम कर सकते हैं आपके ओपर डिपेंड करता है अब फाइनली मैं लिप्स्टिक को ऐसे लिप्स्टिक ही उस करने वाली हूं कोई ट्रिक वगरा नहीं है यहाँ पर बहुत लाइट हैंड से बहुत लाइट तरीके से इस लिप्स्टिक को अप्लाई करा हैं बहुत यह पैपी कलर था तो मुझे बहुत जादा पॉप अप नहीं करना था अपने लिप्स को तो मैं हलके हासे से लगाती जा रही थी और फिंगर की हासे ब्लेंड करती जा रही थी अगर आप इस पूरे मेकप को देख रहे होंगे यह ता एक नजिक तो यह मैंने टिक टॉक वग्रा से सीख लिया था हाँ तो यह यह फाइनल लोग है और इन तीन चीजों के संग मैंने इस मेकप लोग को क्रिएट किया और आप लोग को यह ट्रेक्स यह क्रिएटिविटी पसंद आई हो और आगे चलके आप लोग के लिए यह यूज में भी आए तो यह है मेरा फाइनल लोग अगर आया हो तो प्लीज लाइक करिएगा मेरी वीडियो को और नए है तो प्लीज मेरे चैनल वा सब्सक्राइब करें इसी तरीके की मज़ेदार वीडियो के संग में आती रहूंगी और आके आने वाली वीडियो भी काफी अच्छी और यह है कुछ फोटो वगरा जो मैंने क्लिक करे थे इस मेकप के बाद तो आप देखिये की जस्टिस हुआ है की नहीं आई होप सोगी हुआ है बट एस अकॉर्डिंग तो यू और आप प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा तब तक बाबाई टेक केल